आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है when the initial concentration is change from 0.50 to 1.0 mole litre inverse, ठीक है, यहाँ पर जो है ये कंसंट्रेशन जो है मोल पर लीटर में दिया जा रहा, तो ये अगर चेंज होता है तो the time of half completion मतलब half life for a certain reaction is found to change from 50 second to 25 second, ठीक है। Calculate the order of reaction, ठीक है, हमको बताना है ऑर्डर ofreaction जो है ये क्या होगा। तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो आपकी हाफ लाइफ है टी हाफ, वो एनथ ऑर्डर के लिए जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू देयर क्या हो कंसंट्रेशन की पावर वन माइनस एन के बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये इस तरीके से हम लोग जो है लिख सकते हैं। तो टी हाफ फॉर फर्स्ट मतलब जो पहली टी हाफ होगी divided by T half for second, ये आपका हो जाएगा। तो अगर हम दो के लिए लिखा जाए तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से एक रिलेशन निकल के आएगा कि A naught one divided by A naught two की होल पावर, ये जो दोनों की होल पावर जो है ये आपकी कितने आ जाएगी, वन माइनस एन जो है ये आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हाफ लाइफ जो है ये आपको दिया जा रहा है कितना है, ए, एक जो है ये आपका कितना है फिफ्टी सेकेंड है, एक जो है ट्वेंटी फाइव सेकेंड, ठीक है। यहाँ fifty divided by twenty five is equal to आपका जो है यहाँ ए नॉट वन, तो ए नॉट वन जो है ये आपका जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा डिवाइडेड बाई वन पॉइंट जीरो की पावर वन माइनस एन, ठीक है, ये हो जाएगा। और यहाँ से जो है ये आपका टू आ जाएगा इज इक्वल टू, यहाँ से आपका जो है कितना आ जाएगा वन बाई टू की पावर वन माइनस एन, ठीक है। सो दिस इम्प्लाइज ये जो टू लिखा है टू की पावर वन है और ये जो है टू की पावर माइनस वन हो जाएगा वन माइनस एन, ठीक है। यहाँ से जो है हम इसको जो है कैलकुलेट कर सकते हैं, टू की power one is equal to two की पावर कितना हो जाएगा, यहाँ पर जो है ये माइनस वन का मल्टीप्लाई जो माइनस एन में होगा तो ये एन माइनस वन जो है ये एन हो जाएगा और ये माइनस वन का वन में होगा तो माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से वन इज इक्वल टू जो है एन माइनस वन आ जाएगा। So this implies n is equal to two, ठीक है। तो यहाँ जो है एन का वैल्यू जो है टू आ गया, इसका मतलब जो है ये आपका क्या हो जाएगा सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है। सो यहाँ पर जो है हमें क्या बताना, आंसर बताना है ये कौन सा ऑर्डर रिएक्शन है, तो लिख सकते हैं सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।